बिग बॉस सीजन 13 इस बार होस्ट सलमान खान कंटेस्टन्स की क्लास लगाते हुए नजर आ रहे हैं नमस्कार आप देख रहे हैं दिललन टॉप और अगर आप देख रहे हैं बिग बॉस 13 तो आप यह जानते होंगे नहीं जानते हैं तो इस वीडियो में जान जाएंगे कि हम क्या बात कर रहे हैं किस बारे में बात कर रहे हैं अचाब 12 जन्वरी को वीकेंड का वार एपिसोड में एक बार फिर सलमान खान कंटेस्टन्स पर बढ़कते हुए दिखे सारा मसला शेहनाज गिल और माहिरा के बीच हुए एक टास्क के दौरान शुरू हुआ टास्क था कि घर के अंदर मौजूद बाकी कंटेस्टन्स को बताना था कि शेहनाज और माहिरा में से एक दूसरे से कौन ज्यादा इशार करता है सबी कंटेस्टन्स ने नाम लिया शेहनाज का इसके बाद शेहनाज चीक चीक करोने लगे शेहनाज ने सिधाच शुकला और बाकी कंटेस्टन्स पर सलमान खान के सामने उन्हें बुरा और जेलिस दिखाने का आरोप लगाया जब सल्मान खान ने उन्हें समझाने की कोशिश की तो शेहनाज ने कहा कि वो उन्हें जवाब देना जरूरी नहीं समझ थी इसके बाद सल्मान खान ने उन्हें जम कर फटकार लगा ही सल्मान खान ने कहा कि शैनाज उनके साथ तमीज से पेश आएं क्योंकि वो हमेशा उनके साथ तमीज से बात करते हैं शैनाज इसके बाद घर से बाहर जाने की धमकी देने लगी और बिग बॉस से दर्वाजा खोलने के लिए कहने लगी शेहनाज ने इस दौरान सल्मान खान को धोके बास भी कह दिया शेहनाज काफी देर तक रोती रही और सल्मान ने उनसे बात करने से मना कर दिया सल्मान ने सिधात से कहा कि शेहनाज किसी बिगडे बच्चे की तरह बिहेव करती है और उन्हें घर से बाहर निकल जाना चाहिए जब शेहनाज लगातार बत्तमीजी करती रही तो सल्मान खान घर के अंदर आ गए और उन्होंने शेहनाज को जम कर खरी गोटी सुनाई सल्मान खान ने कहा कि शेहनाज खुद को वाकई काटरीना कैफ समझने लग गई है क्या काटरीना कैफ को इस तरह वियवार करते हुए देख सकते हैं शेहनाज ने जब शो में एंट्री ली थी तो अपने इंट्रोड़क्शन में उन्होंने कहा था कि मैं पंजाब की कटरीना कैफ हूँ इस तरीके से खुद को इंट्रीज किया था शेहनाज पंजाबी फिल्मों और म्यूजिक आल्बूम्स में दिख चुकी हैं उन्होंने कहा था कि पंजाब में उन्हें उनके फैन्स कटरीना कैफ बलाते हैं सल्मान कान ने इस एपिसोड में सिधाच शुकला को संभल कर रहने की सला दी सल्मान ने कहा कि शेहनाज सिधाच से प्यार में पढ़ चुकी है और अपने वेवार की वज़े से घर से बाहर निकल कर शेहनाज को बहुत तकलीफ होगी अब 13 जन्वरी के एपिसोड में पता चलेगा कि शेहनाज घर के अंदर रहती हैं यह इतने ड्रामे के बाद बिग बॉस उन्हें घर से बाहर कर देते हैं बाकी यह वाली वीडियो यही तक अगर आपने एपिसोड देखा था तो अची बात है कॉमेंट बॉक्स में लिखें आपकी क्या राय है और अगर नहीं देखा था तो यह वीडियो कैसी लगी वो बता सकते हैं इसी और अपडेट्स के लिए सिनमा की टीवी की आप देखते रहिए दिललन टॉप यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया